हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करें कैसे आप option Trading के अंदर Stoploss Order ऐड कर सकते हैं। जब आप Stoploss Order क्रिएट करेंगे तो आपको कैसे लिमिट ऑर्डर लगाना है, कैसे आपको मार्केट ऑर्डर पुट करना है, इसके अंदर कैसे आप जीटीटी ऑर्डर क्रिएट कर पाएंगे, तो आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। आप वीडियो को कंप्लीट देखना। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले एग्जाम्पल के लिए आपको कोई भी Stop loss Order देना है option Trading के अंदर, तो आप उसको सर्च करें। जब आप एग्जाम्पल के लिए हमने निफ्टी का एक Stop loss Order लगाना है तो आप निफ्टी डालेंगे, किस एक्सपायरी पे लगाना है वो आप यहाँ पे डाल मैनुअली डाल सकते हैं, वरना आपके पास सबसे पहले फ्यूचर के लोट्स ओपन होंगे, उसके बाद ऑप्शंस का ये लोट स्टार्ट हो जाएंगे। एक्सपायरी हो गई सोलह मई की, सोलह मई, सोलह मई जो आज की डेट है। अगर आपको इस स्ट्राइक प्राइस पे कोई भी Stop loss Order देना है option Trading में, आप उसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद बाय पे क्लिक करेंगे। बाय पे क्लिक करने के बाद इस ऑप्शन को ड्रैग डाउन करेंगे। ड्रैग डाउन में आपके पास दो ऑप्शन होंगे, stop loss order, GTT order. सबसे पहले आपको इसको ऑन करना पड़ेगा Stop loss Order को। जब आप इसको ऑन करेंगे तो ये पूरा पेज एसएल का ओपन हो जाएगा। आप वन टाइम में एक ही ऑर्डर पुट कर सकते हैं, चाहे आप SL Order पुट कर सकते हैं, या आप मार्केट ऑर्डर लगाना हो, या आपको लिमिट ऑर्डर लगाना हो, या आपको टारगेट ऑर्डर लगाना हो। वन टाइम में आप एक ही ऑर्डर पुट कर पाएंगे। रोबो ऑर्डर की बात अलग है, उसमें आप तीनों एक ही कंडीशन में सेट कर सकते हैं, बट इंडिविजुअली आप एक पेज के ऊपर एक ऑर्डर को पुट कर पाएंगे। Stop loss Order लगाते वक्त आपके पास पहले से ही कोई एग्जीक्यूट पोजीशन होनी चाहिए। इसका मतलब कि आपने अगर निफ्टी बाईस तीन सौ पचास पे आप Stop loss Order लगाना चाहते हैं तो इसके पास आपके पास मिनिमम वन लोट एग्जीक्यूट होना चाहिए, चाहे आपने इंट्राडे में आज बाय करा हो या फिर कैरी फॉरवर्ड में दो दिन, दो या तीन दिन पहले आपके पास बाइंग पोजीशन आपके होल्डिंग्स पे हो, उसके ऊपर आप Stop loss Order लगा सकते हैं। मतलब कि कोई भी पेंडिंग पोजीशन में आप स्टॉप लॉस नहीं लगा सकते। एग्जीक्यूट इसमें आप ऐसा लगाते समय हमेशा कैरी फॉरवर्ड रख सकते हैं। इसमें ऐसा कोई फिक्स नहीं कि आपको इंट्राडे में रखना है या फिर कैरी फॉरवर्ड में, आप हमेशा कैरी फॉरवर्ड सेलेक्ट कर सकते हैं सेलिंग टाइम में ऐसा लगाते समय। नंबर ऑफ लोट्स आएंगे, मिनिमम एक लोट्स होगा, मैक्सिमम जितने आपके पास एग्जीक्यूट पोजीशंस होंगी वो आप मैनुअल मैनुअल यहाँ पे लोट अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। आप एक डालेंगे तो आपका एक लोट माना जाएगा, आप यहाँ पे पाँच डालेंगे तो आपके पाँच लोट्स माने जाएंगे। ट्रिगर प्राइस में वो प्राइस आएगा किस प्राइस पे आप SL hit stop loss order देना चाहते हैं। आपने पचास रुपये पे बाय करा हुआ, आप इसको forty five rupees S L देना चाहते हैं तो आप manually forty five trigger price में डालेंगे। लिमिट आपका यहाँ पे ऑलरेडी सिलेक्ट होगा और लिमिट प्राइस में आप फोर्टी फोर डाल सकते हैं या forty four point five zero कर सकते हैं, फोर्टी थ्री कर सकते हैं। दो तीन पॉइंट्स का गैप इसलिए मांगा जाता है कि कई बार मूवमेंट ज़्यादा होने की वजह से आपकी पोजीशन एक ही प्राइस पे होल्ड हो जाती है, स्टॉक ज़्यादा नीचे चला जाता है, कोई भी ऑप्शन का लोट हो। इसलिए हमेशा दो प्राइस डालें। जितना ज़्यादा पॉइंट्स का मूवमेंट करेंगे यहाँ पे उतना ही आपके चांसेस ज़्यादा कि आपका एसएल हिट हो जाएगा, आपका लॉस ज़्यादा ना होगा।
फोर्टी फाइव डाल सकते हैं, फोर्टी थ्री डाल सकते हैं। उसके बाद वैलिडिटी आपकी डे रहेगी। प्लेस बाय ऑर्डर करेंगे तो आपका SL Order ये पुट हो जाएगा। अभी एग्जीक्यूट नहीं होगा जब तक फोर्टी फाइव रुपीज़ से फोर्टी थ्री के बीच में प्राइस नहीं आता। पेंडिंग पोजीशन आपकी ये रहेगी। प्राइस आने पे वन डे के अंदर आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा। एक दिन के अंदर ये प्राइस नहीं आता, आपका ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। इस तरह आप एक SL Order को पुट कर सकते हैं। अगर आपको जीटीटी ऑर्डर पुट करना है, जिस तरह हमने पहले एसएल के ऑप्शन को ऑन करा था, जब आप इसको ऑन करेंगे तो एसएल का ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। इसको सबसे पहले आपको ऑन करना पड़ेगा। जब आप इसको ऑन करेंगे, जीटीटी रिजेक्टेड, क्यों रिजेक्ट होगा? इसलिए GTT orders can not be placed over any day expiry, मतलब कि आज इसकी एक्सपायरी है सोलह मई की, तो इसलिए आपको जीटीटी सेम डे एक्सपायरी पे नहीं लगा सकते। आपको और ऑप्शन का कोई भी स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करना पड़ेगा ट्वेंटी फोर नेक्स्ट सोलह सात ट्वेंटी थ्री मई वाला, उसके लिए आप जीटीटी ऑर्डर क्रिएट कर सकते हैं। इसकी मैं अलग से वीडियो क्रिएट करूंगा, उसमें आप सब कुछ डिटेल्स बताऊँ, वैलिडिटी, लिमिट, टारगेट ऑर्डर, उसके बाद इसकी वैलिडिटी में आप कैसे इसको सिलेक्ट करना जीटीटी को, आपके सारे डाउट उस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। आपको कोई कन्फ्यूजन है एसएल ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग तो आप चैनल पे जाके कमेंट कर सकते हैं। Thank you.